हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल Movie Musafir में, जहां आज हम आपके सामने पेश करेंगे 2016 में रिलीज हुई Chinese romantic movie the mermaid को। ये मूवी एक आम इंसान और एक जलपरी के अद्भुत प्यार भरी कहानी पर बेस्ड है, जिसका हर एक सेकंड आपको सीट से उठने नहीं देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पिक्चर की शुरुआत दर्शकों को पॉल्यूशन जैसी जरूरी टॉपिक से रूबरू करवाते हुए होती है, जहां इंसानों द्वारा फैलाए जा रहे प्रदूषण से ना जाने कितने बेकसूर विलुप्त प्रजातियां धीरे धीरे खत्म हो रही थी। ऐसे में एक अमीर बिजनेसमैन लियो ऐसे ही ग्रीन गल्फ नामक आइलैंड को खरीदने के नीलामी में शामिल होता है, या फिर यूं कहें अपने करीबी दोस्त और गर्लफ्रेंड रुअलन के अगेंस्ट उनसे बड़ी बोली लगाकर उसे खरीद भी लेता है। उसके बाद लियो अपने घर पार्टी ऑर्गेनाइज करवाता है, जहां पर उसके तमाम बिजनेस पार्टनर, उसके अंकल और उसकी एक्स गर्लफ्रेंड भी आई होती है। लेकिन ये सब यहाँ लियो को नए कॉन्ट्रैक्ट के लिए बधाई देने नहीं बल्कि उसका मजाक उड़ाने आए थे, क्योंकि उनके मुताबिक वो आइलैंड किसी भी काम का नहीं था। वहां सिर्फ और सिर्फ डॉल्फिन रहते हैं। और तो और उन्होंने इस आइलैंड को एक प्लान के मुताबिक लियो को सिर्फ नुकसान पहुंचाने के लिए बिकवाया था, जिसमें आखिर वो फंस भी गया था। लेकिन दोस्तों, लियो इस धंधे में इतना भी कच्चा नहीं था। उसने जैसे ही बताया कि उस आइलैंड पर न्यू टेक्नोलॉजी से डॉल्फिन हटाने के लिए गवर्नमेंट ने उसे परमिशन दे दी है, ये सुनते ही अभी तक जो पार्टनर्स उसका मजाक उड़ा रहे थे उनकी शक्ल के बारह बज गए और सब बेहद उदास मन से पार्टी से नौ दो ग्यारह हो जाते हैं। वेल, जाते जाते रोलिन लियो के साथ काम करने का ऑफर रखती है, जिसे वो हंसते हुए मान लेता है। और ऐसे में जब लियो और रियोलिन पार्टी एंजॉय कर रहे होते हैं, तभी वहां पर पानी से एक लड़की निकलती है जिसका नाम शैन होता है। लेकिन इससे पहले वो रियोलिन से कुछ बोल पाती, पार्टी में मौजूद बॉडीगार्ड उसे तुरंत अपने कब्जे में ले लेते हैं, लेकिन वो लियो को अपना नंबर देकर वहां से बड़े ही इनोसेंट वे में चली जाती है। शैन तंदूरी चिकन की बेहद शौकीन थी और रास्ते में खाकर थोड़ा बहुत पैक कराकर अपने घर निकल जाती है। दरअसल दोस्तों, शैन का घर उसी आइलैंड में होता है जिसको लियो ने बीते दिनों खरीदा था। और तो और ये आइलैंड जलपरियों का घर होता है और शैन भी उन्हीं में से एक थी। इस आइलैंड में ऑक्टोपस नाम का उनका लीडर लियो को मारने का प्लान बनाता है, क्योंकि दोस्तों लियो जिस नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा था उससे शैन के काफी साथी मारे जा चुके थे और उनकी भी जान खतरे में थी। इसलिए ऑक्टोपस ने शैन को लियो को अपने प्यार के जाल में फंसाने के लिए भेजा था ताकि वो उसको यहाँ ला सके और वो उसे मारकर अपनी कम्युनिटी के लोगों की जान बचा सके। वेल, ये सब मिलकर लियो की कॉल का वेट करते हैं और किस्मत से कुछ देर बाद उसकी कॉल भी आ जाती है। लियो शैन को कॉल करके उससे मिलने को बुलाता है और जिसे सुनते ही उसके साथी खुशी से कूदने लगते हैं, आखिर उनका शिकार जो फंस गया था। अगले दिन शैन काफी तैयार होकर लियो से मिलने आती है, जहां उसके आदमी उसे लियो के ऑफिस तक ले जाते हैं, लेकिन उससे मिलने नहीं देते। इस पर शैन को काफी बुरा लगता है और थोड़ी देर बाद दिमाग लगाकर लियो केबिन तक पहुंच जाती है। शैन लियो को मारने जाती है, लेकिन उल्टा दाव उसी को लग जाता है और वो वहीं बेहोश हो जाती है। होश आने पर लियो उससे पूछता है कि आखिर वो यहाँ क्या कर रही है, तो शैन उसे बताती है कि उसी ने तो उसे यहाँ बुलाया था, लेकिन लियो कहता है कि वो बस एक महज मजाक कर रहा था, तुम सच में यहाँ आ गई। लियो शैन को कुछ पैसे देकर वहां से जाने को बोलता है, लेकिन वो नहीं मानती और कहती है कि वो तो तभी जाएगी जब वो उसे वो साथ लेकर तंदूरी चिकन खिलाएगा। आखिरकार लियो को उसके आगे झुकना पड़ा और शैन को ले जाकर उसकी फेवरेट जगह पर तंदूरी चिकन वो खिलाता है। थोड़ी देर तक तो लियो को वो जगह थर्ड क्लास लग रही थी, लेकिन बाद में वो भी शैन के साथ रोड पर ही तंदूरी चिकन की कई प्लेट सफा चट कर देता है। इसके बाद लियो थोड़ा मायूस होकर शैन से कहती है कि आज उसने उसको जो खुशी दी है, वो कभी उसकी माँ दिया करती थी। इसलिए लियो उसे ब्लैंक चेक देकर वहाँ से जाने लगता है। लेकिन शैन कहाँ बिकने वाली थी? उसने तुरंत जाकर उस चेक को आग की भट्टी में फेंक दिया, जिसे देख लियो समझ गया कि वो उससे सच्चा प्यार करती है और दोनों ने साथ में खूब मस्ती की। रात ज़्यादा होने पर लियो शैन को उसके घर के दरवाजे तक छोड़ता है, लेकिन अब शैन भी लियो के प्यार में पागल हो चुकी थी और वो उसे दरवाजे से ही वापस जाने को बोल देती है, क्योंकि दोस्तों अगर लियो शैन के साथ अंदर आता तो ऑक्टोपस और उसकी कम्युनिटी के बाकी लोग लियो को ज़िंदा नहीं छोड़ते। अब शैन ऑक्टोपस से सब कुछ सच सच बता देती है और वो कहती है कि वो चाह कर भी अब लियो को झूठा प्यार नहीं कर सकती। तभी लियो शैन को दोबारा कॉल करता है और उसे डेट पर चलने के लिए कहता है। इस पर ऑक्टोपस अब बाकी लोग फिर से खुश हो जाते हैं कि उन्हें लियो को मारने का एक और मौका मिल गया। लियो शैन को अपने घर लेकर आता है, जहां ऑक्टोपस एक शेफ का भेष धारण किए हुए था। ऑक्टोपस को देखकर लियो पूछता है कि ये कौन है, तो शैन उसे अपना अंकल बताती है। ऑक्टोपस अपने दोनों हाथ में अपने पैर पकड़े हुए था क्योंकि उसे शेफ की ड्रेस पूरी तरह फिट नहीं आई थी। इस पर लियो को लगता है कि शैन का अंकल आज उन्हें ऑक्टोपस बनाकर खिलाएगा और वो इसका ऑर्डर भी देता है। अब ऑक्टोपस बहुत बुरा फंसता है, वो बलि का बकरा जो बन चुका था, क्योंकि लियो का ऑर्डर मिलते ही बाकी के शेफ उसके पैरों को तवा पर गर्म करने लगे और काट काट के फ्राई करने लगे, जिससे ऑक्टोपस को काफी दर्द होता है और आखिर में वो अपने मुंह से एक काला पानी फेंक कर वहां से छूमंतर हो जाता है, जिससे उनका मुंह नीचे हो जाता है और किसी को भी नहीं पता चलता कि आखिर यहाँ क्या हुआ था। इसके बाद लियो शैन को प्रपोज कर देता और बोलता है कि तुम चाहे जितनी गरीब हो या चाहे जैसे भी हो या फिर कुछ भी खाती हो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बोलकर अपने प्यार का इजहार कर देता है। शैन अब बहुत बुरी तरह फंस गई थी क्योंकि वो लियो को प्यार तो करती थी लेकिन उसे अपनी असलियत नहीं बता सकती थी। ऐसे में शैन फिल्मी डायलॉग सुनकर बहुत तंग आ जाती है और लियो से कहती है कि उसे यहाँ उसको मारने के लिए भेजा गया, मगर लियो उसे मजाक समझकर शैन को किस कर देता और तभी वहाँ उसकी गर्लफ्रेंड रॉलिन भी पहुंच जाती है। शैन वहां से सीधे अपने घर भाग जाती है और लियो पीछे पीछे उसके घर पहुंचता है। डोर ओपन होने पर जब वो शैन और उसके बाकी साथियों को mermaid की हालत में देखता है तो उसके होश उड़ जाते हैं और वो वहां से भागने लगता है, लेकिन ऑक्टोपस उसे पकड़कर दरवाजे के अंदर कर देता है। ऑक्टोपस लियो के होश में आने के बाद उसे उसकी गलतियां बताता है कि आखिर कैसे उसके सूनर प्रोजेक्ट से उसके साथियों की मौत हो चुकी है और अब ऑक्टोपस लियो का गला घोट कर बस उसे मारने लगता है। लियो की जान हलक तक आ गई थी कि तभी शैन चाकू से ऑक्टोपस की एक पूंछ काट देती है और लियो को वहां से भगा देती है। अगली सुबह ऑफिस पहुंचकर लियो रॉलिन को आइलैंड पर रह रही जलपरियों के बारे में बताता है, लेकिन यहाँ तो रॉलिन को उनके बारे में पहले से पता था और वो तो उन पर रिसर्च करते करते उनके अड्डे तक पहुंच चुकी थी। यहाँ तक कि रॉलिन ने एक ऑपरेशन के तहत कुछ लोगों की टीम भी वहां भेजी थी। लियो रॉलिन को काफी रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं मानती और उसके साथ ही एक एक करके आइलैंड पर रह रही जलपरियों को पकड़कर मारने लगते हैं। शैन भी उनके चंगुल में आ चुकी थी, मगर तभी एक करिश्मा होता है। दरअसल वहां की सबसे ताकतवर जलपरी यानी कि शैन की ग्रैंड माँ पहुंच जाती है और रोलिन के आदमियों के चंगुल से सभी mermaid को रिहा कर देती है और उन्हें समुद्र की तरफ भागने को कहती है। हालांकि इसी बीच वो लोग शैन पर तीर से हमला कर देते हैं और एक मिसाइल के जरिए उसे सीधे जमीन पर ला पटक देते हैं, जिससे शैन काफी जख्मी हो जाती है। अब रियोलिन उसे मारने ही वाली थी कि अचानक वहां सुपरमैन के अंदाज में लियो पहुंच जाता है शैन को अपनी गोद में उठाकर पानी की तरफ़ छोड़ने के लिए लेकर जाता है। लेकिन पानी और शैन के बीच का रास्ता किसी पहाड़ को पार करने जितना कठिन था, क्योंकि दोस्तों लियो को रोकने के लिए रोलिन उस पर एक एक करके तीर से हमला कर रही थी। लेकिन यह लियो के प्यार की ताकत थी, जो उसके कदम रुकने नहीं दे रही थी और आखिर में बेहद मरी हालत में वो शैन को पानी में फेंक कर उसकी जान बचा लेता है। उसके बाद सीन कट हो जाता है और हम देखते हैं कि एक दिन लियो अपने उसी आइलैंड पर एक लड़के को इंटरव्यू दे रहा होता है और लियो लड़के को उसकी वाइफ से मिलवाता है, जो कि कोई और नहीं बल्कि शैन होती है। दरअसल दोस्तों, लियो अपना सारा पैसा प्रकृति को बचाने में लगा देता है और पॉपुलर पर्सनैलिटी बन जाता है। साथ ही वो शैन से शादी करके समुद्र के किनारे बने अपने घर पर उसके साथ सुकून के लम्हे बिताने का फैसला करता है और अपनी इस प्यार भरी कहानी को एक हैप्पी एंडिंग देता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसे शेयर करें। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। शुक्रिया।